Hi friends, welcome to the UPSC PCS forum. आज हम हिस्ट्री of South India देखेंगे NCERT के एमसीक्यू में। इसके पहले मैं आपको बोलूँगी प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर शेयर एंड सब्सक्राइब करें। यहाँ पे आपको ज्योग्राफी का डिटेल वीडियो देखने को मिलेगा, आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। घटना चक्र का भी बना हुआ है वीडियो, आप वो भी देख सकते हैं। साथ ही साथ अभी मैं NCERT का MCQ सीरीज करवा रही हूँ और सारे सब्जेक्ट का ही होगा। अभी हम एंशिएंट हिस्ट्री का कर रहे हैं, इसके बाद हम medieval, modern, geography, polity, economics सबका करेंगे। और इसके पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि UPSC PCS FORUM नाम का हमारा टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर जाकर आप जो न्यूज़पेपर है द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस का जो इम्पोर्टेंट आर्टिकल है उसको जाके पढ़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से। पहला मैं स्टार्ट, स्टार्ट करेंगे संगम एज के रिगार्डिंग क्वेश्चन आंसर को। तो पहला क्वेश्चन है द संगम एज में मिले हम तीन, अ, किंगडम के बारे में पढ़ते हैं, चोला, चेरा और पांड्यास। और संगम का म-, मतलब एक्चुअली होता था असेंबली, पोइट्स का जो असेंबली होता था वो होता था उसका मतलब संगम का। और ये संगम मतलब एक असेंबली हुआ था और किसके पीरियड में होता है, ये हुआ था पांड्यास के टाइम पे, ठीक है। तो चलिए इसके रिगार्डिंग और क्वेश्चंस को देखते हैं। और पहले क्वेश्चन है ancient poems frequently mention the terms Muvendar it was for. तो एंशिएंट जो पोएम, पोएट थे, सॉरी, एंशिएंट संगम पोएम्स में फ्रिक्वेंटली मेंशन किया गया है मुवेंडर को। और ये किसके लिए यूज किया जाता था? Merchant who exported cotton textiles Rome, coastal city where foreigner resided, three ruling families of Cholas, Cheras and Pandyas, inscription written in Tamil. हमें बताना है कि ये किस चीज़ को इंडिकेट करता है, मुवेंडर। तो मुवेंडर जो है ना एक तमिल वर्ड है और जिसका मीनिंग होता है थ्री चिप्स, ठीक है, थ्री चिप इसका मीनिंग होता है। और कौन से थ्री चिप की ये बात करते हैं? चोला, चेरा और पांड्यास। ये तीन इंपॉर्टेंट चीफ हैं जिनके बारे में मुवें-, मुवें-, मतलब जिसका मतलब मुवेंडर होता है, मुवेंडर मतलब थ्री चीफ होता है, जिसके बारे में संगम पोएम्स में मेंशन किया हुआ है, ठीक है। Who became the power Chola, Chera and Pandyas became powerful in South India 23 years ago, 2300 years ago in Sangam period. और स्टार्टिंग में जो कॉमन एरा होता है, कॉमन एरा आपको पता है जीसस के बर्थ के बाद स्टार्ट हो जाता है। सदर्न इंडिया और श्रीलंका जो थे वो होम थे किसके, इस डायनेस्टी के। कौन सी डायनेस्टी? चोला, चेरा और पांड्या के, जिनको एक साथ में कहा जाता था मोवेंडर। और ये हमें देखने को मिलता है संगम पोएम्स में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Second number, South India by the third century BC was divided into three kingdoms, Cholas, Cheras and Pandyas. Which among the following factor played role in, in the formation of these three kingdoms? तो हमें बताना है कौन सा इंपॉर्टेंट जो है रोल प्ले करते हैं। Spread of iron technology, distribution of punch marked coins, flourishing of trade with Roman, use of advanced navy. हमें बताना है यहाँ पे कौन सा जो ऑप्शन है जो इन तीनों इन तीनों जो किंगडम से चोला चेरा पांड्या उसके फ्लरिशिंग में हेल्प किया है। तो वो है स्प्रेड ऑफ आयरन, ये बिल्कुल सही है। पंच मार्क कॉइन्स का डिस्ट्रीब्यूशन ये भी सही है। ट्रेड जो है वो भी सही है। नॉर्दर्न इंडिया में हमने देखा था कि पोस्ट मौर्यन और गुप्ता पीरियड में जो ट्रेड था वो काफ़ी हो रहा था। तो वन टू थ्री जो है वो हमारा आंसर होगा। यूज ऑफ एडवांस नेवी ये नहीं है, वन टू थ्री मतलब हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट। देख लेते हैं एक बार एक्सप्लेनेशन ही। चोला, चेरा और पांड्या किंगडम को संगम पीरियड में मोवेंडर कहा गया है, उनको संगम जो पोएम्स है उनमें मोवेंडर कहा है। चोला जो है रोल करता था कोरोमंडल कोस्ट एरिया में। कोरोमंडल कहाँ पे पड़ता है? वो तमिलनाडु कोस्ट, तमिलनाडु रीजन में पड़ता है। चेरा केरला में, और पांड्या जो है उनका पॉलिटिकल सेंटर हुआ करता था मदुरई तमिलनाडु में। और ये जो किंगडम से डेवलप हुए थे with spread of iron, iron के स्प्रेड से, और आयरन ने किस चीज़ को हेल्प किया था? फॉरेस्ट की क्लियरिंग में और कल्टीवेशन में। और यही चीज़ हेल्प किया था, हमने देखा था जो महाजनपद, जो सिक्सटीन महाजनपद का फॉर्मेशन हुआ था उसमें भी आयरन का इंपॉर्टेंट रोल था। पंचमार्क कॉइन्स का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है, ठीक है। और पंचमार्क कॉइन क्या करता है? नॉर्थ साउथ जो है वो ट्रेड को प्रमोट करता है, जो हमें देखने को मिलता है अशोकन इंस्क्रिप्शन से भी देखने को मिलता है इन तीनों किंगडम्स के बारे में। Flourishing trade with Roman empire, और रोमन एम्पायर के ट्रेड के साथ भी हेल्प करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेवी का रोल नहीं होता है उनके फॉर्मेशन में, उनके डेवलपमेंट में। चोलास के बारे में हम देखेंगे। During the reign of Chola kingdom what was the significance of the city of Uraiyur. तो चोला किंगडम के टाइम पे सिग्निफिकेंस क्या था उरायूर सिटी का? It contained Roman settlement, Sangam assembly held in the Uraiyur. It was famous for trade of cotton. It was considered as the birth place of classical dance Bharatanatyam. तो हम बता रहे हैं कौन सा जो ऑप्शन है वो करेक्ट है। आपको पता है कि अभी मैंने जस्ट जब स्टार्ट किया था वीडियो तो मैंने बताया था कि जो ये असेंबली जो होता है संगम असेंबली, वो उरायूर में नहीं होता है, मदुरई में होता है, और वो पांड्यन के द्वारा होता है, ठीक है। तो चोला का नहीं होगा, ये तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। और चौथा जो है आपको बताना है भरतनाट्यम, मतलब हमारे यहाँ कितने क्लासिकल डांस है। कुछ क्लासिकल डांस जैसे कि भरतनाट्यम है, उसके बाद है आपका नॉर्दर्न इंडिया में कथक है, कथकली है जो कि केरला का है, ओडिशी है, और, और आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में। तो इसमें यहाँ पे पूछ रहा है कि उरायूर जो सिटी था वो किस लिए फेमस था? उरायूर सिटी जो था फेमस था किस लिए? ट्रेड ऑफ कॉटन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अच्छा, इसके एक्सप्लेनेशन में देख लेते हैं कि Uraiyur is neighbouring region of the Tiruchirappalli in Tamil Nadu. तो उरायूर क्या था? नेबरिंग रीजन था तिरुचिरापल्ली का तमिलनाडु में, और ये फेमस था किसके लिए? कॉटन के ट्रेड के लिए। कैपिटल सिटी, सिटी था ये अर्ली चोलास का, ठीक है। अर्ली चोला जिस टाइम चोला चेरा जो पांड्या थे उनका। उरायूर का had a great expertise in the field of weaving and spinning of cotton cloth. तो इसका काफी एक्सपर्टीज था कॉटन क्लॉथ को वीविंग और उनके स्पिनिंग में, और ह्यूज डिमांड था कॉटन कॉयल का, कॉटन क्लॉथ्स का कहाँ पे? वेस्टर्न वर्ल्ड में, ठीक है। उरायूर और किस चीज के लिए फेमस था? उरायूर और फेमस था अजागिया मनायाला पेरुमल टेम्पल के लिए, अजागिया मनायाला पेरुमल टेम्पल के लिए, और जो कि वो किसको कमिट करता है, किसको डेडिकेट किया जाता है? लॉर्ड विष्णु को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which among the following statement regarding Chola kingdom is incorrect. तो चोला किंगडम के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है? It is situated in the north east of the territories of Pandyas. It was mentioned in the inscription of the Ashoka. It rulers, its rulers maintained an efficient navy and carried on trade with Roman Empire. Ramnad was the most important prominent city of the Chola kingdom. हमें बताना है यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है। तो ये, हाँ, ये सिचुएटेड था north east part of the Pandyas. तो north east part, part of the Pandyas में ये सिचुएटेड था, बिल्कुल सही है। इंस्क्रिप्शन, अशोका के इंस्क्रिप्शन में चोला चेरा पांड्या तीनों के बारे में मेंशन है, ये भी बिल्कुल सही बात है। अ, इनके जो नेवी होती है भले ही इनके डेवलपमेंट में उतना, उतना रोल नहीं प्ले करती, लेकिन बाद में इसके डेवलपमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और रोमन एम्पायर को प्रमोट करती है, मतलब सॉरी रोमन के साथ ट्रेड को प्रमोट करती है। ये वैसे रामनाथ जो है वो एक मोस्ट प्रोमिनेंट सिटी था, लेकिन चोला किंगडम से बिलोंग नहीं करता था, वो पांड्यन किंगडम से बिलोंग करता था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है हमारा करेक्ट। देख लेते हैं एक बार explanation. Ramnad was the most prominent city of the Pandyan kingdom. तो वो मोस्ट प्रोमिनेंट सिटी था पांड्यन किंगडम, और पांड्यन जो थे वो ऑक्यूपाई किए थे मॉडर्न जो डिस्ट्रिक्ट है तिरुनेलवेली और रामनाथ और मदुराई। मदुराई उनकी कैपिटल हुआ करती थी, जो कि मदुराई कहाँ पे सिचुएटेड है? वैगई पे। मदुराई और फेमस है किसके लिए? मीनाक्षी टेम्पल के लिए, ओके, ये भी आप ध्यान में रखें। कलिकोडी इंस्क्रिप्शन जो है पांड्यन किंग श्री श्रीवल्ला देवार स्टेट्स, जो कलिकोडी इंस्क्रिप्शन है पांड्यन किंग जिनका नाम है श्री शिवल्ला देवार, वो क्या बताती है कि जो पांड्यंस थे वो रोल किए थे रामनाथ रामनाथपुरम, जो कि सदर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट है किसका? तमिलनाडु का, ठीक है। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं।
सॉरी कोल्ड हो गया। Consider the following statement with reference to the ancient city of Puhar under the Chola kingdom. तो हमें बताना है कि यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है। एंशिएंट सिटी जो पुहार थी, जो चोला के, चोला किंगडम के अंदर अंतर्गत आती थी, उसके रिगार्डिंग हमें बताना है स्टेटमेंट कौन सा इनकरेक्ट है। It was founded by the famous king Karikala and served as the capital of the Chola kingdom. बिल्कुल सही बात है, चोला किंगडम का जो, अ, कैपिटल हुआ करता था वो पुहार हुआ करता था, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे। और वो फाउंड किया गया था जो करिकल थे, जो फेमस किंग थे किसके, चोला के, उनके द्वारा। It was a great centre for trade and commerce and had large dock, ठीक है, तो ये भी बिल्कुल सही बात है। It is identical with the present city of Chennai, बिल्कुल गलत बात है ये। ये जो कावेरी पट्टनम सिटी है उसके आइडेंटिकल है, चेन्नई के नहीं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा इनकरेक्ट। देख लेते हैं एक बार एक्सप्लेनेशन में। एंशिएंट सिटी जो पुहार है, जो चोला किंगडम के अंतर्गत आता था, वो आइडेंटिकल है किसके जैसा, कावेरी पट्टनम के द्वारा जैसा, जो कि अभी तमिलनाडु में है। और पुहार चोला का कैपिटल हुआ करता था, फाउंड किया गया था चोला किंग करिकला के द्वारा। एक्सकेवेशन के द्वारा हमें ये भी पता चलता है कि वहाँ पे लार्ज डॉक हुआ करती थी, जो कि मेजर सेंटर बनाता है ट्रेड एंड कॉमर्स के लिए। Port city of Puhar became an emporium of foreign trade in Sangam period, ठीक है। और बिग सी जो शिप्स थे वो यहाँ एंटर करते थे इस पोर्ट्स पे प्रीसियस गुड्स के साथ। सिक्स नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। One of the मोन, वन ऑफ the, हमें स्टेटमेंट करेक्ट बताना है। और पहला है one of the main source of the wealth of the Cholas was trade in cotton cloth. The kingdom of ancient Cholas was destroyed by the repeated attack of the Pallavas. हमें बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पे करेक्ट है। तो हाँ, मेन सोर्स तो हमने भी देखा ना कि उनका ट्रेड उरायूर जो था एक फेमस सेंटर था, कॉटन सेंटर था, और उस रोमन ट्रेड चलता था, वेस्टर्न कंट्री में, अ, क्लॉथ का जो होता था एक्सपोर्ट हुआ करता था। तो बिल्कुल मेन सोर्स जो था उनका वेल्थ का वो क्या हुआ करता था, वो कॉटन क्लॉथ हुआ करता था, ठीक है। और जो किंगडम है एंशिएंट चोला वो डिस्ट्रॉय किए थे रिपीटेड अटैक ऑफ पल्लवस, ये भी बिल्कुल सही बात है। ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाता है करेक्ट। चोला डायनेस्टी जो थी वो कोरोमंडल कोस्ट पे सिचुएटेड थी, ये हमने पहले क्वेश्चन पे ही देखा था। और ये फेमस था किसके लिए, हाई क्वालिटी ऑफ कॉटन के लिए। उरायूर हमने देखा फेमस कॉटन प्लेस है कॉटन ट्रेड के लिए, जहां पर वीविंग स्पिनिंग हुआ करता था। Under Karikala Chola power rapidly, Karikala का जो सक्सेसर्स थे उसके बाद जो चोला पावर था धीरे धीरे रैपिडली डिक्लाइन होने लगता, क्योंकि रिपीटेड जो है जो अटैक होता था किसके द्वारा? पल्लवास के द्वारा हो रहा था, जिसने डिस्ट्रॉय कर दिया था किसको? चोला किंगडम को। नेक्स्ट देखते हैं चेरास के बारे में। The Kerala Putras mentioned in the inscription of the Ashoka was identical with the Tamil kingdom of. तो जो केरला पुत्रा मैंने बताया कि जो अशोका का जो इंस्क्रिप्शन है उस पर हमें चोला, चेरा और पांड्यास के बारे में मेंशन देखने को मिलता है। तो उसमें डायरेक्ट चेरा के बारे में नहीं है, उसमें केरला पुत्रा का मेंशन देखने को मिलता है। तो केरला पुत्रा जो मेंशन किया गया है वो कौन से किंगडम के आइडेंटिकल है? तमिल किंगडम का। तो वो है आपका चेरास का, ऑप्शन नंबर बी हो जाता है करेक्ट। और सत्यपुत्रा भी है जिसको अभी तक रिकॉग्नाइज नहीं किया गया है। The ancient Chera kingdom covered modern state Tamil Nadu और केरला को वो कवर करता है। एट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, which of the following statement on the Chera is not correct. तो चेरा के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पे करेक्ट नहीं है, हमें ये बताना है। The first Chera king Udiyanjeral was called Imayavaramban. तो जो पहला किंग था उसको, जो उदयन जेरल था उसको इमाया वरामन कहते थे। Second the great ruler was Senguttuvan और red Chera. They used modified version of Tamil, they were in alliance with Pandyas. तो हमें बताना है कि हमें यहाँ पे कौन सा जो ऑप्शन है वो करेक्ट है। तो जो फर्स्ट है वो करेक्ट नहीं है, क्योंकि जो फर्स्ट चेरा किंग थे उदयन जेरल, उनको इमाया वर्मन नहीं कहा जाता था और उनके जो ग्रेट रूलर थे उनको कहा जाता था सेंगुटुवन और रेड चेरा। जैसे कि ग्रेट रूलर हमने देखा ना करिकला जो कि चोला किंगडम से बिलोंग करते थे, वैसे इनके ग्रेट जो रूलर थे वो थे Senguttuvan. They use modified version of the Tamil ना तमिल, यस ये भी बिल्कुल सही, और वो अलायंस में थे पांड्यंस के साथ, वो भी सही है। देख लेते हैं एक बार। तो the first Chera king Udiyanjeral, उनको इमाया वर्मन नहीं कहा जाता था, वो सेकंड किंग थे और सन थे किसके? उदयन जेरल के, जिनको उथियान चेरालथन कहा जाता था और इमाया वर्मन कहा जाता था, नेदम चेरालथम भी कहा जाता था। Imayavarman Neduncheralathan Neduncheral Athan was the second king of the Chera king. थोड़ा सा नेमिंग इसका टफ है, ध्यान रखेंगे और मुझे माफ करेंगे अगर मैं अच्छे से इसका प्रोनाउंसिएशन नहीं कर पाती हूँ। The ancient Tamil work of Sangam is Pattu Pattu forms one of the main source information recorded the Chera ruler. तो एंशिएंट तमिल वर्क है संगम एज का, जिसका नाम है पट्टीटू पट्टू, उससे हमें पता चलता है चेरा रूलर्स के बारे में। ठीक है, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। Consider the following statement regarding the relation between Cheras and Roman Empire. और इसके रिगार्डिंग हम बताने स्टेटमेंट कौन सा है इनकरेक्ट।
They carried lucrative trade with the Roman Empire. The Roman set up two regiment at Muziris in Chera kingdom to protect their interest. हमें बताना है यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है। तो यहाँ पे हमें इनकरेक्ट ऑप्शन बताना, इनकरेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि दोनों ही ऑप्शन हमारे यहाँ पे इनकरेक्ट है और ये जो है वो गलत दिया हुआ है यहाँ पे। हाँ, वो हमने देखा था कि चेला चोला जो, अ, संगम, अ, एज के जो भी ये हुआ करते थे, किंगडम हुआ करती थी, उनका रोमन ट्रेड, रोमन के साथ ट्रेड बहुत अच्छा चलता था। Roman setup two regiments at Muziris in Chera kingdom to protect their interest. ये भी बिल्कुल सही बात है, दोनों ही ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाते हैं और इनकरेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा डी, क्योंकि कोई भी इनकरेक्ट नहीं है। Chera kingdom owing to its strategic location carried lucrative, अपने स्ट्रेटेजिक लोकेशन की वजह से चेरा जो किंगडम्स है वो ल्यूक्रेटिव ट्रेड किया करते थे किसके साथ, रोमन के साथ। और रोमन ने दो सेट, दो रेजिमेंट स्टेब्लिश किया था कहाँ पे, मुजरिस, जो कि आइडेंटिकल था किसके साथ, Crangon core of Chera kingdom to protect their interest. और टेम्पल था रोमन एम्पायर का Augustus was built by the Roman in Muziris. तो एक टेम्पल भी बनाया गया था रोमन के द्वारा मुजरिस में, ये भी ध्यान रखेंगे। आज फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं पांड्यास के regarding. The ruler of which of the following kings convene the three Sangam assembly. तो वो कौन से जिन्होंने थ्री संगम असेंबली बुलाई थी, तो वो थे पांड्याज। पांड्याज ने थ्री संगम असेंबली बुलाई थी। और संगम क्या था, वो असेंबली हुआ करता था तमिल पोएट्स का। और ये किसके अंदर हेल्ड होता था, ये हेल्ड होता था चीफली और रॉयल पैटर्नस के अंदर। और वो पैटर्नाइज पैटर्न पैटर्न जो है वो प्रोवाइड किया गया था पांड्यन किंगडम के द्वारा, ठीक है। और यहाँ पे जो भी टेक्स्ट कंपाइल किए गए थे उसके बारे में हमें इंपॉर्टेंट जानकारी मिलती है चोला, चेरा और पांड्यंस के बारे में। ऑप्शन नंबर सी हो जाता है हमारा करेक्ट। इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। The foreign traveller who first mention the kingdom of Pandyas and wrote that it was famous for pearl is. तो वो कौन सा फॉरेन ट्रैवलर था जिसने मेंशन किया था पांड्यास के बारे में और कहा था कि वो फेमस था पर्ल के लिए, तो वो थे मेगास्थनीस। और मेगास्थनीस का ध्यान रखेंगे, उनकी इंपॉर्टेंट बुक थी कौन सी, इंडिका, ठीक है। और ये मौर्यंस के कोर्ट में आए थे, चंद्रगुप्त मौर्य ग्रीक एम्बेसडर थे ये, ठीक है। तो देख लेते हैं मेगास्थनीज जो है फर्स्ट फॉरेन ट्रैवलर थे जिन्होंने मेंशन किया था पांड्यास के बारे में। और पांड्यास किसके लिए फेमस थे, पर्ल के लिए फेमस थे, ये भी ध्यान में रखेंगे। मेगास्थनीज ग्रीक एम्बेसडर थे जो चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में आया था और उनके फेमस बुक जो है, वैसे तो वो बुक जो है नष्ट हो चुके हैं, लेकिन उनका कंपाइलेशन है उसको कहा जाता है इंडिका, ठीक है। सदर्न किंगडम ऑफ पांड्यास को कहा, जो पांड्यास थे उनको कहा जाता था नॉर्दर्न मगधा, because ये सप्लाई करते थे पर्ल, गोल्ड other precious metals. Megasthenes also mentioned that it was ruled by women, which indicates matriarchal influence of Pandya society. और मेगास्थनीज ने मेंशन किया था कि ये रूल किया गया था किसके द्वारा, वुमेन्स के द्वारा, और इंडिकेट करता है ये मैट्रियार्कल सोसाइटी को। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, Which among the following statement is incorrect regarding the Pandya kingdom? तो पांड्या किंगडम के रिगार्डिंग यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है? Uh, its territory, the southernmost and the southeastern portion of the Indian peninsula. Madurai was the capital of Pandya kingdom. Pandya kings profited from the trade with the Roman Empire and sent embassies to Roman Empire. The rulers of Pandya kingdom were ardent follower of Buddhism. हम बताना यहाँ पे कौन सा जो है वो करेक्ट है, सॉरी इनकरेक्ट है। तो उनका जो टेरिटरी थी वो सदर्न मोस्ट थी, साउथ ईस्टर्न पोर्शन में थी इंडियन पेनिनसुला का, ये बिल्कुल सही बात है। मदुरई इनका टेम-, ये कैपिटल हुआ करती थी, ये भी सही है। और पांड्यन किंग प्रॉफिट हुए थे किससे, ट्रेड ऑफ ट्रेड किसके साथ ट्रेड करके, रोमन एम्पायर के साथ ट्रेड करते, और उन्होंने एम्बेसी को सेंड किया था कहाँ पे, रोमन एम्पायर अगस्टस को। लेकिन वो आर्डेंट फॉलोअर नहीं थे बुद्धिज्म के, उनके ऊपर ब्राह्मणिकल एफ्लुएंस था, ठीक है, और वो वैदिक सेक्रीफाइसेस को परफॉर्म कर रहे थे, ठीक है, अर्ली क्रिश्चियन एरा में। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाता है हमारा करेक्ट, इनकरेक्ट, ठीक है। थर्टींथ नंबर क्वेश्चन निकले, consider the following statement with reference to the state of religion under the Pandya kingdom. तो पांड्या किंगडम के रिगार्डिंग हमें बताना है कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। तो kings of Pandya, Pandya kingdom perform Vedic sacrifices and patronise the Brahmana. यहाँ पे करेक्ट नहीं, इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना। Patronize the Brahmana. Under the influence of Brahmana, Tamil language was replaced by Sanskrit. हमें बताना है यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, इनकरेक्ट है। तो ऑब्वियसली यस, वो वैदिक सेक्रीफाइसेस को प्रमोट करते थे मेनली अर्ली क्रिश्चियन एरा में, और पैट्रोनाइज करते थे वो ब्राह्मणा को। तो बिल्कुल सही बात है, वो इन्फ्लुएंस तो थे ब्राह्मणा से, लेकिन तमिल लैंग्वेज रिप्लेस नहीं हुआ था संस्कृत से। तमिल उनका जो था वो ऑफिशियल लैंग्वेज हुआ करता था। तो सेकंड नंबर स्टेटमेंट जो है हमारा इनकरेक्ट हो जाता है। देख लेते हैं एक बार एक्सप्लेनेशन भी। तो ऑफिशियल जो लैंग्वेज है इनका पांड्यास का, वो क्या हुआ करता था, वो तमिल हुआ करता था। और प-, पांड्यास जो थे वो फाउंड किए थे तमिल लिटरली, लिट-, लिटरेरी एकेडमी, जिसको संगम कहा जाता था। और संगम को पोएट्री ऑफ नोबल वंस भी कहा जाता था। और ये किसके बारे में बताते हैं, तमिल लिटरेचर के बारे में बताता है। Tamil tradition and legend link its three Sangam held at Madurai. और तीन संगम हेल्ड होता है, पहला होता है मदुरई में, सेकंड होता है कपाटपुरम में, और थर्ड होता है मदुरई में। पांड्यास जो थे वो फॉलोअर थे ब्राह्मणिज्म के, और उन्होंने वैदिक सेक्रीफाइसेस को भी प्रमोट किया था। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे इकोनॉमी के बारे में। Thank you so much, I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। बाय।